चलिए Computer के 20 और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। बोले सर कब तक करना पड़ेगा? तो कयामत के दिन तक। <laughs> धीरे धीरे सीख गए। Computer 30 Marks का पूछ रहा है तो कोई गलती की गुंजाइश ही नहीं है, है ना। बार बार रिपीट होते जाएंगे, हर बार 20 क्वेश्चन में 3-4 क्वेश्चन आपको नया देखते चले। मैं डी रैम में एस रैम की तुलना में डैश एक्सेस टाइम होता है और साथ ही डैश पैकिंग घनत्व भी होता है। तो डी रैम एस रैम क्या होता है एक बार इसको समझ लेते हैं। हम लोग जब हाँ मेमोरी पार्ट पढ़ते हैं उसको मुख्यतः दो भागों में बांटा जाता है, एक को बोला जाता है प्राइमरी और दूसरे को बोला जाता है सेकेंडरी। प्राथमिक और द्वितीयक मेमोरी, इसके अन्य भी नाम है बट हम उसमें फिलहाल नहीं जाएंगे। प्राइमरी मेमोरी के सिर्फ और सिर्फ चार उदाहरण हैं, आप चारों को ना आर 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 ऐसे याद रख सकते हो, और सी ट्रिपल आर करके मूवी आई थी तो आर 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 से याद रख सकते हो, और ये सी फॉर कैश मेमोरी, और ये रैम, रोम और रजिस्टर। सबसे फास्टेस्ट मेमोरी में कैश और रजिस्टर को गिना जाता है, और उसमें भी तुलना करें तो रजिस्टर की। रैम भी दो प्रकार का होता है, एक होता है एस रैम और एक होता है डी रैम। रैम का फुल फॉर्म का हम बात करें तो एस रैम मतलब होता है स्टैटिक रैम और डी रैम मतलब होता है डायनेमिक रैम। ठीक, तो रैम के दो प्रकार हो गए, एस रैम और डी रैम। अब इसके अंतर्गत भी सवाल पूछे जाते हैं, इसके डिफरेंस आपको याद होने चाहिए और बहुत ही आसान है याद रखना, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं होगी। एस में सिंगल है तो इसमें सिंगल चीज होता है याद रखना, और डी में डबल चीज होता है। डी में डबल मतलब ध्यान रखना इसमें ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर दोनों होगा, कैपेसिटर दोनों। और एस रैम में केवल और केवल क्या होगा, ट्रांजिस्टर होगा। ठीक है, एस में सिंगल रहेगा, डी में डबल रहेगा। सिंगल क्या, ट्रांजिस्टर, डबल क्या, ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर। एस वाले की स्पीड ज्यादा है तो एस से स्पीड भी हो जाएगा, तो स्पीड इसकी ज्यादा है। अभी तक हम लोग एक्सेस टाइम पे बात नहीं किए थे, उसमें हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाते, तो एक्सेस टाइम का मतलब बता दूंगा इस क्वेश्चन से, वो भी आप समझ जाओगे। इसकी स्पीड कंपैरेटिवली ज्यादा रहती है डी रैम की तुलना में और इसकी स्पीड थोड़ी सी कम रहती है। तो एक्सेस टाइम ठीक विपरीत हो जाएगा, एक्सेस टाइम इसका कम हो जाएगा, एक्सेस टाइम 80 ले रहा हूं, और इसका एक्सेस टाइम ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, बोले सर ये क्या है? मैं बोल रहा हूं यहां पे मैं खड़ा हूं और यहां पे आप भी हो, मैं बोल रहा हूं वहां से एक पेपर लेके आओ। अब आपकी स्पीड ज़्यादा है तो वहां तक पहुंच पाने की टाइमिंग जो है वो कम लग जाएगा। स्पीड और टाइम का इन्वर्स रिलेशन होता है, स्पीड ज़्यादा टाइम कम लगेगा। तो ध्यान रखना, जिसकी स्पीड ज़्यादा होगी तो एक्सेस टाइम कम होगा, कोई डेटा को एक्सेस कर पाने की जो समय लग रही है वो कम होगा, और जिसकी स्पीड कम है उसमें ज़्यादा लगेगा। तो एक एक्स्ट्रा पॉइंट जो इससे पहले हम लोग नहीं देखे थे उसमें ध्यान रखना, जो डी रैम है उसमें एस रैम की तुलना में उच्चतर हायर एक्सेस टाइम होता है। स्पीड तो कम होगा लेकिन टाइम ज़्यादा होगा। और पैकेजिंग को ध्यान रख लेना, पैकेजिंग डेंसिटी हाई होता है, ठीक, पैकेजिंग डेंसिटी डी रैम में हाई होता है, इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक। फ्लिप फ्लॉप नहीं, फ्लिप फ्लॉप के बारे में नहीं सुना, ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर के बारे में ही सुना हूँ। एस में सिंगल एक ट्रांजिस्टर आइटम और डी रैम में दोनों कैपेसिटर, ठीक, लिखा रहता है फ्लिप फ्लॉप, ठीक। किसे भारत में विकसित पहला सुपर कंप्यूटर माना जाता है? देखो अगर मैं वर्ल्ड की बात करूं तो क्या किताबों में क्या है, क्रे वन करके दिया रहता है, लेकिन वो C D C six thousand करके बताया था, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड ऐसा, उसको याद रखना। इससे रिलेटेड फिर से मैं पॉइंट्स आपको दोबारा बता रहा हूं। भारत की बात नहीं कर रहे हैं, सबसे पहले पूरे वर्ल्ड की बात करें हम तो एक व्यक्ति थे जिनका नाम था सेमर क्रे, सेमर, ठीक है, सेमर वाला सेमर, तो नाम क्या है व्यक्ति का? सेमर क्रे। इनको फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर बोला जाता है क्योंकि उन्होंने पहले सुपर कंप्यूटर जिसका नाम C D C sixty six hundred, C D C sixty six hundred, इसका निर्माण किया सेमर क्रे ने। इसको हम फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर बोलते हैं। पहला सुपर कंप्यूटर पूछे C D C sixty six hundred, अब वो कहीं में किताब में क्रेवन दिया रहता है, ठीक है दिया है तो अलग बात है, but C D C sixty six hundred ये पहला सुपर कंप्यूटर था, ठीक। किसने बनाया? सेमर क्रे ने, और इसलिए इसको फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर बोला जाता है। इंडिया की हम बात करें तो इंडिया में एक बहुत ही अच्छा सीरीज, देखो बहुत सारे सीरीज हैं, बहुत सारे कंपनी हैं जो सुपर कंप्यूटर पे काम करती है, जैसे एका हो गया, एका, और ये आपका परम हो गया, तो परम ज़्यादा फेमस है। परम की बात करते हैं, परम सीरीज वाले जितने भी, परम सीरीज वाले जितने भी कंप्यूटर हैं सारे सुपर कंप्यूटर हैं, परम वही उसी पे ही लगा होता है। परम ध्यान रखना, सीडेक पुणे, ये एक संस्था है सीडेक पुणे में, centre for development of advance computing, कहाँ पे है? पुणे महाराष्ट्र में। ये एक संस्था है जो परम सीरीज के कंप्यूटर बनाती है। तो परम सीरीज में ध्यान देना, परम 8000 ये भी एक सीरीज है, ये पहला सुपर कंप्यूटर था इंडिया में अगर पूछा जाए, जिसका श्रेय किसे जाता है तो कहीं पे विजय भास्कर लिखा रहता है, कहीं विजय भाटकर लिखा रहता है, ठीक। विजय, विजय नाम याद रख लेना, भास्कर या भाटकर, क्लियर याद रहेगा। तो ओवरऑल सुपर कंप्यूटर पहला C D C six six zero zero, India में बोले परम पदम, ठीक है, परम पदम। फादर ऑफ कंप्यूटर बोला जाए चार्ल्स बेबेज। ऐसे बहुत सारे फादर के बारे में लिखाया था किसी एमसीक्यू में, याद नहीं आ रहा, 2000 शायद मैं उसमें एक साथ करा दिया था। अभी फिलहाल सिर्फ हम कंप्यूटर से रिलेटेड देखते हैं। फादर ऑफ कंप्यूटर बोले चार्ल्स बेबेज।
Father of super computer Seymour Cray. Param series कहाँ कौन डेवलप करता है? सीडेक पुणे करता है, ठीक है। संस्थापक तो नहीं बोलेंगे इसके, एक संयोगी बोल लो, एक नाम अगर देखें तो विजय भाटकर। कोई कंप्यूटर कोई बना रहा है तो एक अकेला आदमी काम नहीं करता, बहुत पूरी टीम काम करती है। क्लियर। अब देखो इंडिया का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर देखें तो वो है प्रत्यूष। अब ये चेंज होते रहता है करंट अफेयर के हिसाब से, इसलिए वर्ल्ड का नहीं बता रहा हूँ, इंडिया में थोड़ा लेट लेट डेवलप होता है। वर्ल्ड का देखोगे तो चेंज होते रहता है, कभी चाइना वाला बना दिया, कभी यूएसए वाला बना दिया, कभी रशिया वाला बना दिया। तो आप करंट अफेयर के हिसाब से जब भी एग्जाम दिलाने जाओ ना तो उसके एक दिन पहले आप गूगल में सर्च करके देख लेना और उसको नोट डाउन कर लेना। फिलहाल इंडिया वाला प्रत्यूष है, ठीक है। इंडिया वाला कौन सा? Pratyush, India fastest super computer Pratyush. और अगर हम बात करें परम सीरीज में, परम सीरीज में सबसे फास्ट वर्जन कौन सा है तो ये लिखना परम युवा टू। ये जो आंसर दिख रहा है परम युवा टू, परम सीरीज में फास्टेस्ट देखें परम युवा टू, इंडिया में पूरा फास्टेस्ट देखें प्रत्यूष। क्लियर। और पहला सुपर कंप्यूटर जो इंडिया ने डेवलप किया है वो उसका नाम है परम एट थाउजेंड, जो सीडेक पुणे ने डेवलप किया है। इतनी सारी बातें आप याद रखेंगे। चलो, आईपीवी सिक्स में कितनी बिट संख्या है? ये इंटरनेट, सबसे पहले तो ये जान लीजिए आईपीवी फोर और आईपीवी सिक्स क्या होता है। तो कुछ नहीं, ये दो वर्जन है, वर्जन है। एड्रेस फुल हो गया था तो भैया आईपी वर्जन सिक्स भी निकाले, इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन फोर। ध्यान रखना, इसके पहले भी मैं बता चुका हूं इसमें कितने बिट डेटा होते हैं, बत्तीस बिट। ये बत्तीस बिट का एड्रेस होगा। और आईपीवी सिक्स कितना, वन ट्वेंटी एट का, ठीक है, वन ट्वेंटी एट का। ध्यान रखना, अगर इसका डिफरेंस पूछा जाए तो 96 बिट का डिफरेंस होता है, वो तो निकाल ही लोगे, माइनस प्लस करके 96 बिट का डिफरेंस होता है। इसका आईपी एड्रेस कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, one nine two dot one zero one one, ऐसा कुछ आपको देखने को मिलेगा। ये जो बिंदु बिंदु है इसको हम लोग डॉट बोलते हैं या इसको बोलते हैं पीरियड्स। ये सब क्या है, ऑक्टेट कहलाते हैं। ये सब बात याद रहेगी। तो फिलहाल हमसे सिर्फ ये पूछा जा रहा है आईपी वर्जन सिक्स में कितने बिट होते हैं, तो ध्यान रखना एक सौ अट्ठाईस होते हैं, इसको याद रखिएगा, उसका लेंथ एक सौ अट्ठाईस बिट होता है। जब डैश बिट को एक इकाई के रूप में एक साथ समूहीकृत किया जाता है तो वो एक बाइट बनाते हैं। तो कितने बिट मिलकर एक बाइट बनाते हैं? आठ बिट मिलकर एक बाइट बनाते हैं। और ये बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। आठ बिट मिलकर एक बाइट बनाते हैं। और अगर हम चार बिट की बात करें तो ये एक निब्बल बनाएगा, तो दो निब्बल मिला के एक बाइट हो सकता है, बोल सकता हूं, ठीक है। फिर 1024 बाइट मिलके किलो बाइट बनाते हैं, एक केबी। फिर केबी के बाद एमबी आता है मेगाबाइट, फिर गीगाबाइट, फिर टेराबाइट, फिर पेटाबाइट, एक्साबाइट, जेट्टाबाइट, येट्टा वोट्टा चोट्टा जो भी है, ठीक है, योट्टा बाइट येट्टा बाइट, ब्रोंटो बाइट, बीबी और गियोप बाइट है, ये भी जीबी है लेकिन इसका मतलब है गियोप बाइट। इसको आपको याद रखना। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर आठ है, आठ बीट मिलके एक बाइट बनाते हैं। पावर पॉइंट प्रस्तुति को समाप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो ये M S Excel, M S Word और पावर पॉइंट के शॉर्टकट की इसको बार बार पूछा जाता है। एम एस पावर पॉइंट में बेसिक कुछ शॉर्टकट की मैं आपको बताता हूं। एक F5 और शिफ्ट प्लस F5 याद आ रहा है क्या कुछ? क्या था बताइए? F5 से क्या था? स्लाइड, स्लाइड प्ले का क्या शॉर्टकट की है? F5। शुरू से करूं तो F5। तो ध्यान रखना स्लाइड को अगर आपको चलाना है शुरू से तो F5। 50 फोटो है, 50 फोटो को मैं लाइन से चलाना चाह रहा हूं ऐसा स्लाइड वाइज, थोड़े थोड़े देर में आए। लेकिन मैं चाह रहा हूं कि मैं तेरहवें स्लाइड में काम कर रहा हूं, वहां से स्लाइड प्रेजेंटेशन हो तो शिफ्ट प्लस एफ स्लाइड। तो ये शुरुआत से और ये करंट स्लाइड से, इतना आपको याद रखना पड़ेगा। कंट्रोल प्लस एन दबाओगे, ज्यादातर में सब क्या होता है, न्यू न्यू प्रेजेंटेशन आ जाएगा। ओ में एग्जिस्टिंग प्रेजेंटेशन ओपन हो जाएगा। मुझे नया प्रेजेंटेशन बनाना है, कंट्रोल प्लस एन करूंगा। पुराना खोलना है तो कंट्रोल प्लस ओ दबाऊंगा, वो फिर पहले से काम किया हुआ होगा उसको मैं खोलना चाह रहा हूं, control plus O. Control plus Q आप याद रखेंगे, कंट्रोल प्लस क्यू से क्या होता है, क्लोज होता है, लेकिन ध्यान रखना सेव होने के बाद क्लोज होता है, ठीक। तो कंट्रोल प्लस क्यू याद रखना, सेव प्लस क्लोज, सेव भी कर देगा क्लोज कर देगा। और खाली सेव करना है कंट्रोल प्लस एस, प्रिंट करना है कंट्रोल प्लस पी, ये बाकी जैसे शॉर्टकट कीज रहते हैं। अब वीडियो या स्लाइड चल रहा है पावर पॉइंट में, आपको उसको एग्जिट करना है, फुल स्क्रीन में एग्जिट करना है, तो एक बटन दबाना पड़ता है जिसको बोलते हैं एस्केप। क्लियर, एस्केप बटन दबाना पड़ता है। इतनी सी बात याद आएगी। समाप्त करने के लिए एस्केप बटन दबाना पड़ेगा। कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? सर्च इंजन तो इतना अच्छे से रिलेट करा के याद कराऊं, चालीस पचास जितना हो जाए। सफारी वेब ब्राउजर था, बाकी सारे के सारे सर्च इंजन हैं। सफारी किसका है अगर पूछा जाए कौन सी कंपनी का, तो याद रखना एप्पल का है। व्यावसायिक उपयोग के लिए उपलब्ध कराया गया पहला Computer क्या था, कौन सा था? फुल फॉर्म मालूम है कि यूनिवर्क का? यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer, नाम में यूनिवर्सल है सभी के लिए। तो जो मार्केट में उपलब्ध करा दिया गया कमर्शियल पर्पस के लिए यूज किया गया यूनिवर्सल ऑटोमेटिक Computer. पाइथन क्या है? तो पाइथन एक हाई लेवल लैंग्वेज है, एच एल एल है। हेल्प खोलने के लिए, हेल्प या हेल्प बॉक्स खोलने के लिए कौन सा फंक्शन का यूज किया जाता है? एफ वन। एफ वन हो गया, एफ वन दबाओगे तो हेल्प विंडो बॉक्स खुलेगा। एफ टू से रीनेम हो जाता है, किसी आप फोल्डर को सेलेक्ट करोगे एफ टू दबाओगे तो रीनेम का ऑप्शन आता है।
एफ थ्री से, एफ थ्री से शायद सर्च बॉक्स खुलता है, याद नहीं आ रहा है। एफ फोर अकेले का तो पता नहीं, ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाओगे तो क्लोज करने का प्रोग्राम आता है, विंडो क्लोज करने का, या शट डाउन वाले ऑप्शंस मिलेंगे आपको देखने को। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर है एफ वन। विंडो 98 क्या है? विंडोज 98, विंडोज सब क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो दसवां क्वेश्चन, विंडोज क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। निम्नलिखित में से कौन सा पर्सनल Computer का भाग नहीं? देखो पीसी का भाग नहीं है, इसमें आप ऑप्शन के हिसाब से जज कर सकते हो, सीपीयू, रोम, रैम, ये तो सब रहेंगे भाग। यूएसबी यूनिवर्सल सीरियल बस, इसका फुल फॉर्म याद रखना, यूनिवर्सल सीरियल बस। अब ये यूएसबी क्या है? तो एक प्रकार की टेक्नोलॉजी जिसे Computer को किसी दूसरे पेरिफेरल डिवाइस से जोड़ा जाता है। ये यूएसबी का नाम तो बार बार आप सुनते ही होंगे। पेरिफेरल डिवाइस का मतलब याद रखना, input plus output device, input plus output device मिलकर क्या बनाते हैं? Peripheral device. यूएसबी का नाम यूएसबी केबल दे दो बोल रहे हो, ठीक है, यूएसबी पोर्ट सुने होंगे। तो यूएसबी क्या है? एक प्रकार की टेक्नोलॉजी है जो Computer को दूसरे पेरिफेरल डिवाइस से जोड़ने के लिए उपयोग में लाई जाती है। अब बोलोगे सर यूएसबी भी तो Computer में देखोगे तो पोर्ट डला ही रहता है, ठीक है ना, वो नहीं भी रहेगा तो भी काम चल जाएगा आपका। यूएसबी जब आया हो तो बाद में आया, हम्म, लेकिन उससे पहले तो P one P two port, green वाला, ब्लू वाला, बैगनी वाला, दुनिया भर का पोर्ट काम करता था। कोरल ड्रॉ किसका एक उदाहरण है? डेस्कटॉप पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर, जितने भी होर्डिंग्स वगैरह बनते हैं इस पर ही काम होता है ज़्यादातर, ठीक है, Corel Draw desktop publishing software. Microsoft Excel 2010 में उपलब्ध चार्ट प्रकार में से कौन सा नहीं है? देखो अब ये तो वही बता पाएगा जो उसमें काम किया हुआ है, जो एक्सेल में बना हुआ है। अभी फिलहाल डेटा पॉइंट जैसा कुछ नहीं होता, लाइन होता है, रडार होता है, बबल होता है। आपके एग्जाम में भी डेटा इंटरप्रिटेशन से संबंधित क्वेश्चन आते हैं कि इसमें ड्रॉ, उसको एमएस वर्ड में भी कर सकते हैं, एक्सेल में थोड़े ज़्यादा ऑप्शन भी मिल जाएंगे, बहुत सारे डेटा को रिप्रेजेंट करना है, ये टेबुलर फॉर्म में आप कर सकते हो, ठीक। इसी को यही पॉइंट को ऐसे लाइन, ये रडार वाला भी होता है, ऐसे कुछ ऐसे टाइप के डेटा, उसको पाई चार्ट में बना देते हैं, पाई चार्ट, ऐसा पाई चार्ट में बना दिया। बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं उसमें, डेटा पॉइंट जैसा कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, बाकी सब लाइन, रडार, बबल सब मिल जाएंगे, ठीक। इसलिए बोला Excel, MS Word, PowerPoint घुस घुस के काम करके उस पर देख लेना एग्जाम से पहले। निम्न में से कौन सी भाषा Computer प्रोग्रामिंग में चौथी पीढ़ी की भाषा का उदाहरण है? अब तो रटा ही गया होगा, ठीक है। पहले जनरेशन में यूज होने वाले लैंग्वेज मशीन लैंग्वेज, पहले में मशीन लैंग्वेज यूज हुआ, दूसरे में असेंबली लैंग्वेज यूज हुआ, तीसरे में हाई लेवल लैंग्वेज यूज हुआ, चौथे में भी हाई लेवल लैंग्वेज यूज हुआ, पांचवें में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस HLL। तीसरे में क्या क्या प्रकार थे? वो कबूतर जा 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 करके याद किए थे, कबूतर से सी, सी प्लस प्लस, कोबोल, कबूतर जा, जा से जावा, जावा स्क्रिप्ट, जाना वो से विजुअल बेसिक, ये कोड देखे थे, कबूतर जा जा जा, जाना वो ऐसा। उसके बाद चौथे वाले में कहा जाएंगे? पति परमेश्वर के पास, तो पति से था पाइथन, तो पाइथन अब ये क्वेश्चन पूछा था, क्या था? हाई लेवल लैंग्वेज था। पति परमेश्वर P R M S, P से पर्ल, रूबी, मतलब SQL, structured query language. SQL नहीं बोले, केवल क्वेरी लैंग्वेज पूछे। क्वेरी लैंग्वेज कौन से जनरेशन की भाषा है, क्या बताओगे? फोर्थ का। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जावा को डैश द्वारा विकसित किया गया था। ये जब मैं आपको नॉर्मल इन्वेंशंस बताए थे तब बताया था। बताओ क्या है? जैसे जावा, जैसे जेम्स गॉसलिंग, अगर एक व्यक्तिगत नाम देखें तो जेम्स गॉसलिंग, जाप हार्टसन, ये हार्टसन किससे रिलेटेड थे याद आ रहा है क्या? हार्टसन हॉट स्पॉट से याद करा था, ब्लूटूथ, ब्लूटूथ हॉट स्पॉट ऐसे रिलेट कराया था, इनका नाम ब्लूटूथ से जुड़ा है। पॉल एलन कौन है मालूम? हाँ, माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर है, मतलब कोई दो संस्थापक होते हैं तो को फाउंडर बोलते हैं, ठीक। इसका नाम नहीं सुना हूँ, चार्ल्स सिमनी का। एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, पहला ऑप्शन हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। सत्रहवां क्वेश्चन, कौन सा प्रोटोकॉल ईमेल भेजने में मदद करता है? एसएमटीपी, ये भी पचर्रा पड़ गया है। ईमेल भेजने के लिए तीन प्रोटोकॉल यूज होते हैं, एसएमटीपी, पीओपी और IMAP. Simple mail transfer protocol, ये सेंड करने के लिए प्रोटोकॉल है, ये दोनों रिसीव करने के लिए प्रोटोकॉल है। पॉइंट क्या था? पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और internet message access protocol receive करने के लिए, लेकिन ये सिंगल यूजर रिसीव करने के लिए, ये मल्टीपल यूजर, इधर डिफरेंस था। अठारहवां क्वेश्चन, Computer में डेटा को किस रूप में एकत्रित किया जाता है? ध्यान रखना, Computer बाइनरी लैंग्वेज समझता है, बाइनरी में स्टोर करके रखता है। इंटरनेट तक पहुंचने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? Unique IP address. देखिए Computer बिना तो आप इंटरनेट एक्सेस नहीं कर पाओगे किसी और दूसरे डिवाइस में, Computer है, और हर एक Computer का एक अपना एक एड्रेस होता है जिसको हम लोग आईपी एड्रेस बोलते हैं, ठीक। जैसे आपके घर का एड्रेस होता है, वैसे ही आपके आधार नंबर होता है, आधार कार्ड यूनिक नंबर होता है, वैसे ही आईपी एड्रेस भी सभी Computer का यूनिक होता है। फिलहाल उन्नीस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ए। एमएस वर्ड 2010 में किस टैब में शीर्ष लेख, हेडर और फुटर, शीर्ष लेख, पाद लेख का विकल्प उपलब्ध है हेडर और फुटर का, किसमें होता है बताओ? इसको भैया जाके देख ही लेना आप लोग, सभी टैब को खोल ही लेना, खास करके एमएस वर्ड का। देखो एमएस वर्ड में बहुत सारे टैब देखने को मिल जाएंगे आपको, उसमें से चलिए ये मैं आपको दिखाता हूं।
ये बहुत सारे मेन्यूज उपलब्ध हैं यहाँ पे, देखो होम, इंसर्ट, पेज लेआउट, बहुत सारे मेन्यू टैब हैं। तो आप एम एस वर्ड खोल के सभी में जाके देखेंगे होम में क्या क्या मिलता है, इंसर्ट में क्या क्या मिलता है, और ये सबको भी चेक के देख लेना, ठीक है। खुद प्रैक्टिकल किया हुआ लंबे समय तक याद रहेगा। इंसर्ट टैब में देखोगे तो ये पेज है, टेबल है, पिक्चर है, क्लिप आर्ट है, शेप है, स्मार्ट आर्ट है, चार्ट है, लिंक है, हेडर फुटर। ये देखो हेडर फुटर का ऑप्शन आ गया आपके पास, हेडर और फुटर, ठीक, हेडर फुटर का ऑप्शन मिल जाएगा। हेडर फुटर क्या, यहाँ पे अगर मैं ये लिखने वाले एरिया में ऊपर यहाँ पे लिख रहा हूँ हेडर, ठीक, इसको नीचे करूँ फुटर। फिर एक होता है फुट नोट और एंड नोट। पूरा टेस्ट खत्म होने के बाद मैं कुछ नोट डाल रहा हूँ नीचे एक्स्ट्रा पॉइंट टाइप का फुट नोट, और पूरा चैप्टर खत्म होने के बाद, पूरा एक सब्जेक्ट खत्म होने के बाद, पूरा कंटेंट खत्म होने के बाद लास्ट में डाला, उसको क्या बोलेंगे, एंड नोट। तो ये चारों का डिफरेंस भी आपको मालूम होना चाहिए। तो बीसवां क्वेश्चन कौन से टैब में मिलेगा, तो इंसर्ट टैब में मिलेगा, ठीक। ये छोटे छोटे टॉपिक कराना इसलिए आवश्यक है ताकि आप एग्जाम तक Computer को भूले ना, भले बोर लगेगा वही वही क्वेश्चन है, लेकिन हर बार दो तीन चार पाँच नया मिल जाएगा, पुराना रिवाइज होते चलेगा, ठीक। चलिए।
नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएं। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.